दोस्तों welcome to our official YouTube channel exam concept पे। दोस्तों, जो हमारी NVS की सीरीज चल रही है, इसके बाद हम क्रैश कोर्स लाएंगे। NVS सीरीज की ये PGT English का पार्ट टू है। पार्ट वन में हम ऑलमोस्ट फिफ्टी क्वेश्चन को देख लिए थे कि लास्ट ईयर जो प्रश्न पूछे गए थे NVS में पचास प्रश्न देख लिए थे। अगर आप लोगों ने पार्ट वन नहीं देखा तो उसको जाके हमारे वीडियो प्लेलिस्ट में पड़ा है, वहाँ देख सकते हैं। आइए आज की वीडियो शुरू करते हैं, जिसमें पार्ट टू में फिर हम आगे के क्वेश्चन को डील करेंगे। देखिए, अगर क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन की बात करें तो फिफ्टी वन हमारा लिटरेचर से प्रश्न पूछा गया है कि Charles Dickens narrate indicates about treatment of children in nineteen century. In nineteen century के चिल्ड्रन के बच्चों की बात करते हैं, ऑर्फन की बात करते हैं, वुमेन एंड एक्सप्लॉयटेशन की बात करते हैं, एंड ऑटोबायोग्राफिकल टच। जब ऑटोबायोग्राफिकल चल्स टच चार्ल्स डिकेंस का आ जाएगा, सीधे सीधे डेविड कॉपरफील्ड हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन है वॉइस से दिया गया, एक्टिव वॉइस में इसको चेंज करना है। काफ़ी नंबर गेनिंग सब्जेक्ट होता है, अगर आप लोगों ने ज़रा सा भी मेहनत कर ली तो यहाँ से नंबर सीधे सीधे आएंगे। Invitees will be given a coupon by the organising committee. तो इसका जो दिया गया है पैसिव वॉइस है, आपको एक्टिव वॉइस में बनाना है कि इसका क्या होगा। तो will be है तो बी हटा के सीधे विल लगा देंगे। यहाँ पे देखिए और सारे ऑप्शन में ऐसे the organising committee will be coupon to invitees. देखिए ए इसका सही आंसर हो जाएगा फिफ्टी टू का तीन नंबर हमारा सही आंसर होगा। अच्छा, वर्ड्सवर्थ से यानी रोमांटिक पीरियड से एक प्रश्न हमें यहाँ देखने को मिला है, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, लिरिका बैलेड पब्लिश्ड ईयर 1798। हर लड़का जानता है कि रोमांटिक एज का इसे इसे मैनिफेस्टो कहा जाता है लिरिका बैलेड को। ठीक है, अब देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, all's well that wills well, romantic comedy. अगर आपने विलियम शेक्सपियर को पढ़ा है तो आपको पढ़ा होगा कि अंत भला तो सब भला, इसका हिंदी अनुवाद काफ़ी अच्छा है, विलियम शेक्सपियर के द्वारा यह लिखी गई है। काफ़ी इजी प्रश्न है, अगर आप बेसिक तौर पे अगर ऊपरी तौर पे भी देखें तो पीजीटी में उतना ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे। हाँ, लेकिन यही रीज़न है कि पीजीटी की जो कट ऑफ है, कट ऑफ है हमेशा थोड़ा सा हाई जाती है क्वेश्चन के लेवल को देख के। और जो ये सब क्वेश्चन बने हैं हमारे रिसर्च से दो हज़ार तेरह से हम लोग NVS पे काम कर रहे हैं और सेम टू सेम क्वेश्चन हमारे नोट्स से फंसे हैं। और अगर आप लोग हमारे नोट्स लेने के इच्छुक हैं तो हमें सिंपली अपना स्टेट का नाम और अपना नाम व्हाट्सएप कर दीजिए seven zero zero seven three five four three six zero पे। अगर यहाँ पे करेंगे तो आपको इसकी इस इसकी पेपर की पीडीएफ फाइल भी आप अगर मंगवाना चाहें तो मिल जाएगी, प्लस नोट्स भी आपको हमारे कंसाइज नोट्स आखिरी के ट्वेंटी डेज़ में हम कैसे पढ़ें उसको हम बता दें, क्योंकि हमारे एग्जाम ट्वेंटी वन नंबर से है। तो ठीक है, तो देखिए सीधे सीधे क्वेश्चन पूछ रहे हैं। अगले क्वेश्चन देखते हैं।
एक पोएम की लाइन दी गई है रोमांटिक एज से, तो अगर आप रोमांटिक एज अच्छा तैयार करेंगे तो आपका एक अच्छा खासा तैयार हो जाएगा। देखिए, we look before and after and pine what is not, यही see the sincere laughter, our sweetest song are those just tell our saddest thought. काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन है पीबी शैली की, या पीबी शैली की पोएम है to a skylark, to a skylark की लाइन है। ठीक, नेक्स्ट चलते हैं 56 पे। यह जो दिया गया पैसिव वॉइस दिया गया, इसको आप लोग देख लीजिएगा। The student will be complete the assignment within an hour, इसको बनाना है। The assignment will be, यानी ये एक्टिव में है, जब पैसिव में लगाएंगे तो विल के साथ बी का प्रयोग करेंगे, यानी ऑप्शन नंबर 4 हमारा सही हो जाएगा। देखिए इंडियन लिटरेचर से एक प्रश्न आपको सामने मिल रहा है, who among the following Indian writer recipient of Sahitya Akademi award of English fiction. English fiction के लिए रिसिपिएंट कौन थे? फर्स्ट रिसिपिएंट, तो फर्स्ट रिसिपिएंट हमारे के आर के नारायण थे, जिनका मालगुडी डे फिक्शनल टाउन था। देखिए one impulse of Birnam Wood that teach of more than moral evil good than all the sages can. देखिए टेबल टर्न की लाइन दी गई है, टेबल टर्न की लाइन दी गई है और टेबल टर्न पर कविता सीधे सीधे आपके विलियम वर्ड्सवर्थ ने लिखी, यानी रोमांटिक एज आपके सिलेक्शन में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल अदा कर सकता है। और सेम टू सेम लाइन हमने अपनी Notes में भी मेंशन की हुई थी, डायरेक्ट वहीं से प्रश्न पूछा गया है। अगर Notes लेना है तो आप डिस्क्रिप्शन में भी जा सकते हैं, वहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन में वो मिल जाएगा लिंक, कैसे आपको Notes लेना है आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा वहाँ पे। अब नेक्स्ट देखते हैं 59, Hedda Gabler Tesman, a female character of in Hedda Gabler. एक नॉवेल है हेडा गेबलर, एक सॉरी नॉवेल नहीं ड्रामा है, सोशल क्रिटिसिज्म है। वाज पेंड, पेंड का मतलब हो जाएगा किसके द्वारा लिखी गई है, तो हेनरिक इब्सन के द्वारा लिखी गई है, क्योंकि जितने भी सोशल, सोशल इशू को मुद्दा बना के उठाया जाएगा या सोशल ड्रामा लिखे जाएंगे तो हेनरिक इब्सन पायनियर थे। ठीक, 59 हो गया। 60 देखिए, प्रोमीथियस अनबाउंड, यानी रोमांटिक है जब तैयार कर लो भाइयों और, अ, स्टूडेंट, देखिए आपको मतलब कि कोई दिक्कत नहीं होगी। रोमांटिक है जैसे तैयार है तो अच्छे खासे क्वेश्चन आपको रोमांटिक एज से मिलने हैं आपको देखने को, यानी प्रोमीथियस अनबाउंड इनका होता है। देखिए पीबी शैली का ड्रामा होता है, पोइटिक ड्रामा। अब देखते हैं the word beseech in old English poetry has which of following meaning. इसका मतलब क्या होता है, विचेज जो ओल्ड इंग्लिश में यूज होता है, टू आस्क अर्जेंटली। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Next question active voice passive voice से आया हुआ है। Some people were refuse admittance by the security personnel personnel. अब देखिए the security personnel refuse admittance to some people, सीधे सीधे हो जाएगा, ये अगर पैसिव में है तो इसको एक्टिव में हम बना देंगे।
अब देखिए रोमांटिक एज का और एक प्रश्न आपके सामने आ गया है। Who among the following poet serve an apprentice to surgeon at Edmonton. इस अप्रेंटिस ऑफ सर्जन के सीधे बात जब आएगी सीधे हम जॉन कीट्स को लगाएंगे। अप्रेंटिस के लिए क्या थे, लेकिन पोएट वो बने आखिर में जाके। The period of Renaissance in Europe was an enthusiastic period of European culture, artistic, political, economic rebirth during of the following century. कब इस यूरोपियन कल्चर में आर्टिस्टिक, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक और रीबर्थ होता है? इसका सही आंसर हो जाएगा चौदहवीं से सत्रहवीं सेंचुरी तक के बीच में। ठीक, एक और रोमांटिक एज का प्रश्न आपके सामने आ रहा है। The poem Mask of Anarchy was written by P B Shelley. सीधे सीधे फिल इन द ब्लैंक है। Is an important aspect of children, creativity is an important aspect of create. यहाँ 66 का 2 नंबर सही हो जाएगा। प्रोमीथियस अनबाउंड भी पीबी शैली से पूछा गया था, उसके बाद आपका मास्क ऑफ एनार्की भी पूछा गया। सारे रोमांटिक एज के राइटर हैं। फेयरवेल आर्म, देखिए फेयरवेल आर्म जो है हेमिंग्वे का है। आ, हेमिंग्वे जी ने इसको फेयरवेल आर्म को लिखा है और इसमें जो है वार एंड लव की कहानी दिखाई गई है कि कैसे एक दूसरे वार से कंपनी आता है, फिर अपने गर्लफ्रेंड के भाग के स्विट्जरलैंड चला जाता है। हर्नेस्ट में काफ़ी अच्छी नॉवेल है, इसमें दिखाई गई है। Is the queen of Denmark and prince of Hamlet. जिसे गर्ट्रूड, सीधे सीधे आपको गर्ट्रूड, अगर हैमलेट पढ़ी है विलियम शेक्सपियर की तो आपको सीधे पता होगा कि गर्ट्रूड उसकी मदर रहती है, जो क्वीन रहती है। Uriah Heep, the character of Uriah Heep आपको पता ही है। डेविड कॉपरफील्ड से दो प्रश्न आ चुके हैं। Charles Dickens. Comedy of error, comedy of error by Shakespeare. Comedy of error जो लिखा गया उसमें ट्विन ब्रदर की कहानी दिखाई गई है। 70 का हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 1 ट्विन ब्रदर। देखिए अब क्या कह रहा है, it was the Edward Marsh who coin the term. Edward Marsh ने कौन सा टर्म क्वाइन किया था ट्वेंटी सेंचुरी में? जॉर्जियन, जॉर्जियन टर्म को क्वाइन किया था। Who among the following know the father of English poetry? Father of English poetry सीधे सीधे जे चासर जी इसमें है। नेक्स्ट देख लेते हैं रोमांटिक एज के और एक राइटर हमें मिल गए पीबी शैली से अच्छे खासे क्वेश्चन पूछे गए हैं। As a poet contributed a new quality of English literature, quality of ideality, freedom and spiritual audacity. Spiritual audacity की टू द स्काईलार्क में ब्लिथ स्पीच की बात करते हैं, स्पिरिचुअलिटी की बात करते हैं, पीबी शैली हो जाएगा। अगला देखिए डोरियन एंड पिंडारिक। डोरियन और पिंडारिक क्या होते हैं? ओड के फॉर्म होते हैं। 74 का D. Hamlet by Shakespeare set which of the country? Denmark, prince of Hamlet जो है डेनमार्क कहानी है। ठीक, आगे देख लेते हैं, लिरी lyre after which lyric primarily a song is actually. जो लायर होता है, जो फॉर्म होता है आफ्टर लिरिक की क्या होता है, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है जिसे बजाया जाता है। ठीक, the gathering felt silent, fill in the blank दिया गया, इसको आपको पूरा करना है। एज द लीडर स्पोक, जैसे लीडर ने बोलना शुरू किया वहाँ पे जो थे सब लोग चुप हो गए। मोबी डिक का करेक्टर पूछ रहा है, मोबी डिक क्या है ये पूछ रहा है। ये सीधे सीधे आप देखेंगे कि एक नॉवेल है। 79 पे अगर बात करेंगे, choose the correct passive voice, a active passive voice, यानी इंग्लिश ग्रामर के क्वेश्चन हमें देखने को मिल रहे हैं। यानी इंग्लिश ग्रामर में एक्टिव पैसिव अगर आपका तैयार तो अच्छे खासे नंबर आप गेन कर सकते हैं। The mason is building a wall, the wall is being build by a mason, सीधे सीधे आपको यहाँ पे आंसर होगा। अब ये आर्टिकल के प्रश्न दिए गए हैं ग्रामर के। वन लेग्ड मैन, सीधे सीधे आपको ए वन लेग्ड मैन यहाँ पे होगा, one legged man, a one legged man. देखिए पैसिव वॉइस एक्टिव वॉइस का फिर प्रश्न आ गया है। Why did your uncle write such a speech, why, इसका आंसर हो जाएगा why was the such a speech written by your uncle. अब देखिए फिर एक इंपॉर्टेंट लाइन पूछ ली गई है, फिर एक इंपॉर्टेंट लाइन पूछ, like a high born maiden in place of tower soothing her love laden song secret of hour, this line if with music sweet as love which overflow her bower, यह द स्काईलार्क की लाइन है, द स्काईलार्क। अब एक और कोटेशन जॉन कीट्स से पूछा गया है, thou still unravished bright quaintness. देखिए thou foster child of silence slow time, यह ode to a Grecian urn की लाइन है जो जॉन कीट्स द्वारा लिखी गई है। अब देखिए एक इसमें पूछा गया है कि आप क्वेश्चन पूछा गया art exist, art exist for the sake of beauty alone. Beauty की बात आ गई तो सीधे सीधे aestheticism, art for art sake. La Ballade sans Merci किसकी पोएम है, सीधे सीधे पता है जॉन कीट्स की पोएम है। I have, I have not been well since I return from Delhi, यानी 86 का 3 हो जाएगा answer. Athwart is the poetic word और that suggest which of the following meaning in poetry. Athwart का जो पोइटिक वर्ड है उसकी मीनिंग क्या होती है, उसकी मीनिंग सीधे सीधे अक्रॉस होती है। एट्टी नाइन, एट्टी एट का देख लेते हैं। The word blithe, blithe spirit याद आ रहा है, ओटो स्काईलार्क। ब्लिथ मतलब होता है इंग्लिश पोइट्री में हैप्पीनेस, यानी जो खुशी के मारे वो स्काईलार्क गाना गा रहा था, ब्लिथ का मतलब happiness. The death of John Keats was commemorate by Shelley in his elegy. Commemorate करने के लिए किसकी, जॉन कीट्स की डेथ को शैली ने एडोनाइस लिखा, यानी 89 का 2 नंबर। 90 देख लेते हैं।
क्या करा, medieval period of English literature is from. देखिए पीरियड से भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो पीरियड का एज भी आप लोग ध्यान देंगे कि जो कि मैंने अपने Notes में बाकायदे से क्लासीफाइड की हुई है कि पर्टिकुलर एज किस किस एज में लिया गया। अगर आप उस कंसाइज Notes को अंतिम समय में यूज करना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं, या अपना नाम और स्टेट का नाम हूबहू आपको लास्ट सिक्स ईयर के पेपर मिल जाएंगे वहाँ पे, और Notes कंसाइज मिल जाएगी, जिससे आपके अंतिम समय सारी परफेक्ट हो जाएगी। तो आप Notes लेने के लिए सिंपली 7007354360 पे जा सकते हैं, अपना स्टेट और अपना नाम लिख के भेजेंगे, या टीजीटी की तैयारी चाहते हैं या पीजीटी की तैयारी करने के Notes चाहते हैं तो वहाँ पे आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। यानी इक्यानवे प्रश्न देखते हैं, फिल इन द ब्लैंक का प्रश्न है, choose the correct determiner phrase, और जो डिटरमाइनर या फ्रेज भरे जाएंगे उसको भरना है, क्या है। It seen in the blank cricketers some time question the rule of firm by ICC. तो ई सीन that, that का प्रयोग इसमें करेक्ट है। 92 का देख लेते हैं, क्वार्टो एंड फोलियो टर्म किससे रिलेटेड है, प्रिंटिंग से रिलेटेड है, क्वार्टो एंड फोलियो। अब देखिए इसके बाद के जो प्रश्न दिए गए हैं 93 के बाद जितने प्रश्न आएंगे पैसेज से, मोर देन पैसेज से 15-16 क्वेश्चन आपको पूछे गए हैं। देखिए यहाँ सारे के सारे पैसेज के क्वेश्चन हैं, मैं एक एक करके आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, मैं एक एक करके स्क्रॉल कर रहा हूँ और इसको देख लीजिएगा पैसेज कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं। I do not, I does not appear to be a matter of surprise that a few state have extreme flood hit situation, यानी फ्लड से रिलेटेड सिचुएशन दी गई है, तो आप इसको देख लीजिएगा। 93 भी पैसेज का क्वेश्चन है और 94 भी पैसेज का ही है, तो पैसेज आप लोग कर लीजिएगा। आप अगर आपकी रीडिंग एबिलिटी है तो कर लीजिएगा स्क्रीनशॉट लेके। कॉम्प्रिहेंशन का भी 95 है, 96 भी हमारा पैसेज ही है, पैसेज 97 का भी पैसेज है। मोस्ट ऑफ द जिनका पेपर है उन्होंने सारे क्वेश्चन सही लगाए हैं, ऑलमोस्ट देखने को लग रहा है। और, और इनका I hope selection भी हुआ है इस एग्जाम में, जिनसे मैंने पेपर ये लिया था उनका सिलेक्शन भी हुआ है इस एग्जाम में। अब देखते हैं सारे पैसेज इनके ये हैं, फ्यू इयर्स एगो वाले में भी देख लीजिए। एबिलिटी की रॉबर्ट की बात कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे लैंग्वेज आ गया। 100 क्वेश्चन के बाद आपको एक भाषा का जो पेपर होता है आपके लैंग्वेज कॉम्पिटेंसी का, तो कुछ लोग हिंदी लिए रहते हैं, कुछ लोग इंग्लिश लिए रहते हैं, तो कुछ लोग तो उसमें इंग्लिश भाषा के भी प्रश्न रहेंगे। तो आइए फटाक दे इंग्लिश टेस्ट को भी देख लेते हैं कि इंग्लिश लैंग्वेज के कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो यहाँ एडजेक्टिव से क्वेश्चन पूछा है, एट टेन रुपीज़ तो टेन रुपीज़ Notes का, तो इसको आपको सुधार करना है यहाँ पे। और दो में देख लेते हैं एंटोनिम्स एनोनिम्स भी दिए गए हैं। अर्नेस्ट का क्या होगा, सोलेमन होता है।
ठीक है, अब नेक्स्ट दे रहे हैं कि स्ट्रक्चर पे कौन सा सब सही है, polygon which a three side of called triangle, ये सही आंसर इसका है। लोथ मतलब क्या होता है, हेट होता है, यानी ए सैनोनिम्स और एंटोनिम्स भी आपको पूछेगा आपको लैंग्वेज कॉम्पिटेंसी में। अब देखिए पैसिव फॉर्म फिर एक बार आ गया, the children are build a tree house, a tree use being build by children, सीधे सीधे आंसर इसका हो जाएगा। अब क्या गिवन एडियम का गया, strip of the hornet's nest, मतलब इसका दिया गया एडियम्स को उसको मीनिंग बताना है, टू कॉज ट्रबल, इसका सही हो जाएगा आंसर। फिर आपको एक नरेशन का प्रश्न मिल गया है, डायरेक्ट स्पीच है, आपको उसको बनाना इनडायरेक्ट में है, उसको डायरेक्ट में बनाना है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का हो जाएगा, Suman told me that my mother was waiting for me at the gate. तो ये देखिए ये इनडायरेक्ट में, इसको डायरेक्ट बनाने के लिए सीधे आप आएंगे option form, Suman said to me your mother is waiting for you at gate, seven number में हो जाएगा। फिर इन the blank का क्वेश्चन है, he gets regular promotion because he is the industrious. Industrious जो दिया गया है इसका मतलब उसमें भरना है अप्रोप्रिएट एंटोनिम्स, इसी का एंटोनिम्स भरना है। तो इंडोलजेंट, इंडस्ट्रियस मतलब मेहनती होता है, इंडोलजेंट मतलब थोड़ा सा आलसी हो जाएगा। करेक्ट सेंटेंस स्ट्रक्चर दिया है, the table was laid by the children, ठीक है, ये हो जाएगा तीन सही आंसर। फिल इन द ब्लैंक दिया है, इसमें अप्रोप्रिएट आपको भरना हुआ है। देखिए you must cut cut down on your expenses, मतलब कम करने की बात की गई एक्सपेंसेस को। ग्यारह नंबर में सेलेक्ट द करेक्ट स्ट्रक्चर दिया है, कॉमन ही जगह आजकल यही ट्रेंड इसका पूछ रहा है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, the fisherman cash cast his net into the river hoping the good catch, ठीक है। सेलेक्ट द करेक्ट स्पेल्ट भी इसमें आई हुई है, बेनोलमेंट इसमें सही है। अब देखिए it is the who score the winning the goal in the match, it is me, इसमें दिया गया क्या होगा। फिल इन द ब्लैंक का एक और आ गया है, क्वेश्चन टैग का एक प्रश्न है, ये क्वेश्चन टैग से आ गया, she stop the school in the board exam didn't she, ठीक, इसमें डिडंट सी होगा। Fill in the blank must appropriate, मतलब मस्ट अप्रोप्रिएट वर्ड इसमें पूछ रहा है, you must study the depth, depth यानी सुपरफिशियल, इसका सही आंसर हो जाएगा। फेलोशिप का हिंदी अर्थ पूछ रहा है, अध्योत्तावृत्ति होती है इसमें। सत्रह का देख लेते हैं, खंड का, अच्छा हिंदी वाला आ गया इसमें, आ, हिंदी कॉम्पिटेंसी का इसमें आगे दे दिया गया है कुछ प्रश्न जो आपको हिंदी की जानकारी के लिए जो पंद्रह पंद्रह प्रश्न दिए जाते हैं वो हिंदी के भी प्रश्न रहेंगे। तो हिंदी के भी देख लीजिए कैसे प्रश्न पूछे जा रहे हैं, मैं स्क्रॉल कर दे रहा हूँ, आप लोग देख लीजिएगा। अगर इस पेपर को मंगवाना चाहते हैं इसकी पीडीएफ तो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको, वहाँ पे आप जाकर मैसेज करके इसको मंगा सकते हैं। ओके, ये वीडियो यहीं तक, और आपको वीडियो कैसे लगी इसके अलावा भी डिफरेंट साल के अगर पेपर चाहते हैं तो उसको कमेंट बॉक्स में करिए। अगर आपको Notes लेना है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। ओके, थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।